Songs, puppets, fun and mime. Welcome to the story time. नमस्कार अगस्तियंस। आज मैं आपके लिए एक हिंदी की बहुत ही खूबसूरत कहानी लेके आई हूँ प्रथम बुक्स प्रकाशन से। इस किताब का नाम है छुटकू मकड़ा और इसे लिखा और चित्रांकन दिया है हरमिंदर ओहरी ने। आपको पता है मकड़ा क्या होता है? Spider. Incy Wincy Spider climbed up the water spout. Down came the rain and washed the spider out. Out came the sun and dried up all the rain. And Incy Wincy Spider climbed up the spout again. तो कहानी शुरू करते हैं। किसी जंगल में कंटीली झाड़ियों के बीच एक छोटा सा मकड़ा रहता था और उसका नाम बिल्कुल उसके साइज की तरह था, छुटकू मकड़ा। उसके दादा के दादा, परदादा के दादा पर छोटा बड़ा मकड़ा नाम से गीत लिखा गया था। एक बार छुटकू ने यह बात अपने दोस्त गुबरैला अटकू और उसके भाई मटकू को बताई। अब गुबरैला क्या होता है भला? Ladybug, the red ladybug with black spots, Gubrella. Atku और मटकू के परिवार में कोई भी प्रसिद्ध नहीं था। प्रसिद्ध बोले तो फेमस। गुबरैलों के पास समय ही कहाँ होता है इन सब चीजों के लिए। वे तो सुबह से रात तक काम में जुटे रहते हैं। खाने का सामान इकट्ठा करना, घर में मदद करना, काम करते हुए कहीं चोट ना लग जाए इसका भी खतरा रहता है। इतने छोटे से होते हैं ना। छुटकू के पास तो सिर्फ दो ही काम थे, अपने घर के लिए जाला बुनना, स्पाइडर वेब बनाना और जाले में मक्खी के फंसने का इंतजार करना। छुटकू प्रसिद्ध होना चाहता था, लेकिन वह ये नहीं जानता था कि कैसे हो। वह हर समय इसी बारे में सोचता रहता था। एक दिन उसने एक डाल से दूसरी डाल तक जाला बुना, फिर दूसरी से तीसरी तक, तीसरी से चौथी, चौथी से पांचवी, पांचवी से छठी, और ऐसे करते करते उसने दस डालों पर जाला बुना। लेकिन उसे प्रसिद्धि नहीं मिली। उसने अपने दोस्तों से पूछा, लेकिन उनको भी नहीं पता था कि फेमस कैसे हुआ जाए। अगस्टियंस, can you help Chhutku मकड़ा? क्या आप बता सकते हो कि वो कैसे फेमस और प्रसिद्ध हो सकता है? हम्म, अगस्टियंस ने भी नहीं बताया उसको। हम्म, एक दिन सुबह सुबह अटकू और मटकू छुटकू के घर आए।
अटकू मटकू छुटकी के लिए मक्खी भी लाए तो वो खुश हो गया। उसने अपने मेहमानों की बहुत खातिरदारी की, उन्हें कोल्ड ड्रिंक पिलाई, पिज्जा खिलाया। <laughs> नो, उन्हें पत्ते खिलाए। फिर वे बातें करने लगे। अटकू मटकू ने कहा, छुटकू छुटकू, एक बात बताएँ, हम जानते हैं कि प्रसिद्ध क्या होता है। छुटकू खुशी के मारे उछल पड़ा, उसके हाथ से मक्खी गिरते गिरते बची। छुटकू बोला, बताओ बताओ अटकू, कहाँ है प्रसिद्धि? अटकू ने बोलना शुरू किया, मेरा और मटकू का एक दोस्त है मोती तोता। वह हमारा ज़्यादा अच्छा दोस्त तो नहीं है, लेकिन जब वह पेड़ पर फल खाता है तो हमको भी उसके कुतरे हुए टुकड़े मिल जाते हैं। इसलिए तुम कह सकते हो कि वह हमारा दोस्त है। अरे मोती तोते ने प्रसिद्धि के बारे में क्या कहा? अटकू ने पूछा। हाँ हाँ वही बता रहा हूँ। मोती तोता मनुष्यों के साथ रहता है। वे लोग प्रसिद्ध लोगों के बारे में बातें करते रहते हैं। मतलब कि वो ह्यूमन बींग्स के साथ रहता है और वो फ़ेमस पर्सनालिटीज के बारे में बात करते हैं। इसलिए मोती कहता है कि तुमको कोई ऐसा काम करना होगा जो कभी किसी ने नहीं किया, तब सब लोग तुम्हें जान जाएँगे। लेकिन छुटकू को नहीं समझ में आ रहा था कि वह क्या करे। अटकू ने कहा, तुम क्यों चिंता करते हो? तुम तो काफ़ी प्रसिद्ध हो, ऑलरेडी फ़ेमस हो। मैं, मटकू, मोती तोता और इस झाड़ी की सारी मकड़ियाँ तुम्हारा नाम जानती हैं। हम्म, छुटकू ने अपने आठों पैर हिलाकर कहा, ऐसा नहीं है, किसी ने भी मेरे बारे में कोई गीत थोड़ी लिखा है। हम्म अटकू और मटकू ने उसकी बात सुनी और वो वहाँ से चले गए। अब छुटकू बैठकर सोचने लगा कि ऐसा कौन सा काम करे जो किसी और मकड़े ने कभी नहीं किया। उसने सोचा, वह बहुत अच्छा जाल बनाता है। इसमें क्या है, वो तो सारे मकड़े बनाते हैं। हम्म वह ऊपर नीचे बहुत तेज चल सकता है, उसने सोचा। लेकिन ऐसा तो सारे मकड़े करते हैं, तो वो ऐसा कोई भी काम नहीं करता जो दूसरे मकड़े ना करते हों। ये सोचते सोचते बहुत दिन बीत गए, छुटकू प्रसिद्ध नहीं हुआ। एक दिन वह अपने जाल पे बैठा हुआ था। तभी उसने अटकू के चिल्लाने की आवाज़ सुनी, छुटकू बचाओ, मटकू को चोट लग गई, बचाओ बचाओ। छुटकू बहुत तेज भागा। उसने देखा एक बड़ा सा पत्थर मटकू पर गिर गया था। मटकू उसके नीचे से किसी तरह निकल तो आया था, लेकिन उसका पैर टूट गया था। उसकी कमर में भी चोट लग गई थी। वह उल्टा पड़ा था। अटकू और दूसरे गुबरैले उसके आसपास भाग दौड़ कर रहे थे। छुटकू ने कहा, अटकू जल्दी से एक छोटा सा पत्ता ले आओ।
रात होने लगी थी। मकड़े अंधेरे में ठीक से नहीं देख सकते, इसलिए अटकू ने अपने रिश्ते के भाई जुगनू को बुलाया। Do you know what is Jugnu, Agastyans? Jugnu means fireflies, जो रात में चमकते हैं और उस जगह पर रोशनी हो गई। छुटकू ने पत्ते की डंडी को मटकू के टूटे पैर से सटाकर चारों तरफ पत्ता लपेट लिया और धागा बुनने लगा। इस तरह पैर पर मकड़ी के रेशमी तार की पट्टी अच्छी तरह बंध गई। मतलब उसने मटकू के पैर पर बहुत अच्छा सा प्लास्टर बना दिया। उसके बाद छुटकू ने मटकू की कमर पर पत्ता रखकर उस पर भी जाल बुनकर पट्टी बांध दी। कमर का भी प्लास्टर हो गया। इससे मटकू को बहुत आराम मिला और फिर सारे गुबरैले उसको घर के अंदर ले गए। छुटकू बहुत थक गया था, लेकिन वह खुश था। उसने अपने दोस्त की जान बचाई थी। जब छुटकू अपने घर की तरफ चला तो छोटे बड़े बहुत सारे गुबरैले उसके साथ साथ चल रहे थे और बहुत से जुगनू उसके रास्ते में रोशनी करते उड़ रहे थे। वे सभी एक गीत गा रहे थे जिसे मोती तोते ने लिखा था। छुटकू मकड़ा प्यारा, उसका दिल है बहुत बड़ा। आप भी गाओ अगस्तियंस। छुटकू मकड़ा प्यारा, उसका दिल है बहुत बड़ा, पैरों में पट्टी कर देगा, पैरों में पट्टी कर देगा, बुनकर सुंदर जाला, छुटकू बड़ा निराला, आह छुटकू बड़ा निराला। कुछ ही दिनों में सारे जंगल में छुटकू की प्रसिद्धि फैल गई। हर शाम जब जुगनू आकर कांटेदार झाड़ियों को झिलमिला देते हैं, तब छुटकू के बारे में गीत गाया जाता है। दोबारा सुनेंगे। छुटकू मकड़ा प्यारा, उसका दिल है बहुत बड़ा, पैरों में पट्टी कर देगा, बुनकर सुंदर जाला, छुटकू बड़ा निराला। तो अगस्तियंस, अगली बार जब आप जंगल में जाओ तो ध्यान से सुनना, आपको भी ये गीत सुनाई देगा। छुटकू क्या सोचता है? आफ्टर ऑल अब छुटकू प्रसिद्ध हो गया है। छुटकू प्रसिद्ध होकर बहुत खुश है, लेकिन वह कहता है, मैं तो इस बात से ज्यादा खुश हूं कि मेरे दोस्तों को जब भी मदद की जरूरत होती है वे मेरा नाम ही पुकारते हैं। बस यही थी छुटकू मकड़े की प्यारी सी कहानी। Bye bye Agastyans.